लोगसभा चुनाओ के दूसरे चरण के मतदान के बाद अब सियासत और तेज हो गई है और वहीं एक दूसरे के उपर आरोप प्रत्यारोप लगना शुरू हो गया है पहले के मुताबिक और तेजी से अब एक दूसरे के उपर आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं और इसी कड का नफरत फैलाने का काम किया है और वहीं कुरसी की लालच में सन्विधान को खत्म करना चाहते हैं दरसल राजद सुप्रीमों लालु प्रसाद यादों ने ट्वीटर एक्स पर ट्वीट करते वे यह सारी बाते लिखी है और उन्होंने प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी पर आरोप लगा या है और उनका साथ तोर पर कहना है कि एसे लोगों को खुरसी पर बैठने का कोई हक नहीं है और क्या कुछ उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है पहले आपको बढ़ कर सुनाते हैं लालु प्रसाद यादोंने ट्वीट करते और नफ्रत फैला समाज से न्याय स्वहार्द बराबरी और भाईचारे को समाप्त कर देश एवं समुदायों में विगटन व विभाजन पैदा करने पर उतारू हो तो ऐसे व्यक्ति को एक च्छन भी पद पर रहने का नैतिक अधिकार नहीं है हमारे महान देश एवं नयाय प्रिय समाज ने ना कभी ऐसे विभाजन कारी सोच को बरदास्त किया है और ना ही आगे करेगा यह गांधी, फुले, कलाम, अंबेड कर, लोहिया, जेपी और करपुरी का देश है कुर्सी के लिए इस महान देश एवं बाबा साहेब के सन्विधान की बली चढ़ाने की मंशार रखने वाले ऐसे लोगों को जनता इस चुना में कड़ा सबक सिखाएगी तो जैसा कि कुछ इस तरीके से आज राजद सुप्रीमों लालु प्रसाद यादों ने प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी को लेकर ट्वीट किया है कि वह भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं समाज से सन्विधान को खत्म करना चाहते हैं और जनता इस बार ऐसे लोगों को बिल्कुल भी माफ नहीं करेगी और उनका साफ तोर पर ये भी कहना है कि उनको अपने कुर्सी से हट जाना चाहिए जो ऐसी बाते करते हैं इस बार इनको जनता सबक सिखाएगी कड़ा सबक सिखाएगी दरसल लोकसभा चुनाओ के दूसरे चरन के मतदान के बाद सही अब सियासत तेज हो गई है और एक दूसरे के ऊपर विपक्षी दल लगतार आरोप प्रत्या रोप लगाने में लग चुके हैं पहले के मुताबिक और भी तेजी से अब एक दूसरे पर आरोप लगा रहें और ऐसे लोगों को जनता इस बार कड़ा सबक सिखाएगी और जनता बिलकुल नहीं चाहेगी कि ऐसे लोग रहें जो समाज में ब्रह्म फैलाने का काम करते हैं देश को बाटने का काम करते हैं बाकि इस खबर में बस इतना ही आसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे स्ताथ और देखते रहे फिर्स्ट बिहार जारकंड अगर आप ये वीडियो हमारे पेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो मारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारी यूट्व चा गोल नेशन्स लीडिंग इंस्टिटूट हमारा विश्वास गोल के साथ